Guys good evening. So guys ये इनसाइट्स की टेंथ एंड ट्वेल्थ अप्रैल दोनों के डेली करंट अफेयर्स क्विज हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले टेंथ अप्रैल के। Fine, consider the following statements about the National Commission for Women. ठीक है, तो आपको ये बताना है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के बारे में। ये हमारा पॉलिटी के अंडर कवर होगा। It has all the powers of a civil court. क्या सिविल कोर्ट की इनके पास सभी पावर होती है? तो गाइस ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, इनकरेक्ट है sorry. It can attend to cases of harassment of women and order appropriate punishment. देखो ऐसी ऑर्डर कभी नहीं कर सकती, ठीक है, नो डाउट ये क्या कर सकती हैं, इन्वेस्टिगेशन कर सकती हैं, कुछ रिकमेंड कर सकती हैं, फाइन, ऑर्डर नहीं कर सकती, fine. It can review the constitutional and legal safeguards for women, ये एक स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है वो क्या कर सकती है, जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में चाहे लीगल प्रोविजन्स हैं या फिर जो इसके अलावा कोई भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं उनको क्या कर सकती है, रिव्यू कर सकती है, ठीक है। तो क्या इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है ओनली थ्री, फाइन। तो आप एक बार देख सकते हो, तो ओनली थ्री स्टेटमेंट क्या करेक्ट है। बाकी मैं आपको एक बार डिस्कस कर देती हूँ इसको डिटेल में। तो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है वो as a statutory body step setup हुआ था नाइनटीन नाइन्टी टू में under the National Commission for Women Act nineteen ninety. ये क्यों हुआ था सेटअप? सो दैट हम क्या कर सके, वुमेन से रिलेटेड जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल सेफगार्ड्स हैं उनको रिव्यू कर सके। इसके अलावा क्या करते हैं, कुछ ये रिकमेंड करते हैं किस तरह से हम लॉज बना सकते हैं सो दैट हम वुमेंस को कुछ रेमेडी प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक गवर्नमेंट को एडवाइस कर सकते हैं कि क्या क्या आपको पॉलिसीज़ बना सकते हैं जिससे आप वुमेन की लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हैं, फाइन। तो अगेन ये एडवाइजरी बॉडी है, कोई भी कोर्ट नहीं है, ठीक है। ये क्या कर सकती है, ग्रीवेंसेस को अटेंड कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ उसके अगेंस्ट एक्शन को रिकमेंड कर सकती है, किसी भी पनिशमेंट को ऑर्डर नहीं कर सकती, जो मैं आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ, फाइन। सेकेंड क्वेश्चन है, consider the following statement regarding phase two of the Swachh Bharat Mission Gramin, ठीक है। It will focus on the open defecation free plus, ये हम काफ़ी बार डिस्कस करते हैं, जिसके अंडर ये है कि ओपन डेफिकेशन फ्री तो है ही, साथ में solid and liquid waste management है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। This programme aims to ensure that no one is left behind and everyone uses toilet, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। The programme will be implemented with hundred percent financial assistance from the centre. क्या ये फुली सेंट्रल फंडेड है? तो गाइस ये जो थर्ड स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, क्योंकि ये जो स्कीम है वो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब कि वही है एज पर रीज़न क्या होएगा, सेंटर और स्टेट क्या करेंगे, शेयर करेंगे। नॉर्मल एरियाज में सिक्सटी रेशियो फोर्टी में, हिल एरियाज है नॉर्थ ईस्ट में नाइन्टी रेशियो टेन में और यूटीज़ में हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो ओनली फर्स्ट एंड सेकंड है, बाकी आप डिटेल एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। यूनियन कैबिनेट ने आपको पता ही है स्वच्छ भारत मिशन जो फेज़ टू है उसको अप्रूव किया दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार पच्चीस तक के लिए, ठीक है, जिसमें हमारा एम है कि हम किस पे डिस्क फोकस करेंगे, ओपन डेफिकेशन फ्री प्लस पे, जिसका एम क्या है, साथ में solid and liquid waste management का भी, और हमारा एम है कि कोई भी पीछे ना रहे कि वो टॉयलेट यूज़ ना कर सके, ठीक है। इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा इन चार सालों के लिए। बाकी जो फंडिंग का जो पैटर्न है आपको बता ही दिया, सेंटर और स्टेट्स में वो डिपेंड करता है नाइन्टी रेशो टेन में ले, बाकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट और हिमालयन स्टेटस के लिए ये नाइन्टी रेशो फोर्टी सॉरी नाइन्टी रेशियो टेन किसके किसके लिए, north eastern states and Himalayan state के लिए, यूटी ऑफ जीके के लिए, ठीक है, आई मीन जम्मू कश्मीर के लिए, sixty ratio forty other states के लिए, और हंड्रेड जो परसेंट फंडिंग है वो यूनियन टेरिटरीज के, जो मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, A research project, project has been flagged off for gathering samples for genome mapping of microorganisms in Indian Ocean. The genome mapping in the ocean will help to. देखो गाइस, अभी क्या है, एक रिसर्च प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है जिसमें हम क्या करेंगे, मैप इंडियन ओशन में कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जीनोम मैपिंग करेंगे, ठीक है, उनके जीन्स को मैप करेंगे, तो उससे हमें क्या हेल्प मिलेगी, ठीक है। We will understand the internal working of the ecosystem of Indian Ocean, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। अगर आप इंडियन ओशन के अंदर जो प्रेजेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी जीन की मैपिंग कर दोगे तो हमारे अंडर अल्टर मतलब कि अल्टीमेटली हम वहाँ के इकोसिस्टम के बारे में क्या कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। We will identify the factors controlling the changes in R N A and D N A of microbes in the ocean, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। हमें ये सब मतलब कि पता चलेगा कि किस तरह से आर एन ए और डी एन ए में क्या करता है, उनका चेंज होता है। We understand the adaptation of microbes to various micronutrient like nitrates, sulphates and silicates in the ocean. Fine, तो मतलब कि सिंपल बात ये है कि किस तरह से जो वेरियस माइक्रो न्यूट्रिएंट को किस तरह से जो माइक्रोब्स हैं वो अडेप्ट करते हैं, जैसे तो कहते ये बात तीनों के तीनों स्टेटमेंट वो बिल्कुल करेक्ट है। जीनोम मैपिंग से हमें तीनों के तीनों चीज़ों में क्या हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये स्टेटमेंट्स में सभी वही लिखा है कि इससे हमें क्या क्या हेल्प मिलेगी, कि हम इंटरनल वर्किंग ऑफ इकोसिस्टम को समझ आएंगे, इससे साइंटिस्ट समझ पाएंगे कि किस तरह से आरएनए और डीएनए में क्या होते हैं फैक्टर्स होते हैं, चेंज होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ओशन में काफ़ी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं जैसे नाइट्रेट, सल्फेट, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, ठीक है, कुछ ट्रेस मेटल्स भी होते हैं, तो इन सब के बारे में हम पता लगा सकते हैं। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट आपको बताना है। अगर आपको ज्योग्राफी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा जो टिग्रिस रिवर है क्या वो टर्की और इराक से होकर जाती है, ये बात बिल्कुल सही है। Mekong river flows through parts of Arunachal Pradesh, ये बिल्कुल इनकरेक्ट है क्योंकि जो मिकोंग रिवर है वो इंडिया से आ, मतलब कि क्रॉस होकर नहीं जाती। नो डाउट एक मिकोंग गंगा कॉपरेशन मतलब कि एक आई मीन वो एक कमीशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, उसका इंडिया जरूर पार्ट है, लेकिन वो मतलब कि इंडिया के किसी भी स्टेट से होकर नहीं गुजरती, ठीक है। तो इसमें जो ओनली फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है करेक्ट है, तो आप एक बार देख सकते हो। जो टिग्रिस है is the eastern of the two great rivers जो डिफाइन करता है मेसोपोटामिया को। इसके अलावा एक यूफ्रेट्स है जो रिवर फ्लो करती है वो साउथ ईस्टर्न टर्की के माउंटेन से होकर जाती है और इराक से होकर जाती है, और फाइनली जो ड्रेन होती है वो पर्शियन गल्फ में होती है। बाकी जो मीकोंग है ये साउथ ईस्ट एशिया की रिवर है जो मेनली छः कंट्रीज होकर गुजरती है। आप देख सकते हो तो चाइना से म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम से। फाइन, तो ये आप छः कंट्री आपको पता होना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है जो कि टेंथ मतलब कि अप्रैल के करंट अफेयर्स इसका है। Which of the following practices can reduce emission from agriculture. अगर आपको एग्रीकल्चर से एमिशंस रिड्यूस करने हैं तो आप क्या प्रैक्टिसेस यूज़ कर सकते हो। Alternate wetting and drying of paddy, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। Increasing the productivity of milk and meat production, exactly organic agriculture. तो गाइस ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट क्या बिल्कुल करेक्ट है। फाइन, तो इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है क्या है वो है डी। अब आप देख सकते हैं there are number of practices जिसकी वजह से हम एग्रीकल्चर से मतलब कि एमिशन रिड्यूस कर सकते हैं। पहला है alternate wetting and drying of paddy, इससे क्या होएगा, हम क्या कर सकते हैं, जो इरिगेशन की बार बार फ्रिक्वेंसी आपको देनी पड़ती है, अगर आप वो रिड्यूस करोगे तो ऑफकोर्स इससे क्या होएगा, इनडायरेक्टली जो मीथेन एमिशन होंगे वो रिड्यूस होंगे। अगर आप मिल्क और मीट की प्रोडक्टिविटी बढ़ाते हो तो इससे क्या होएगा, एनिमल और प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होएगी, जिसकी वजह से कम एनिमल की आपको रिक्वायरमेंट होएगी कि उनको सेम अमाउंट ऑफ मिल्क क्या करने का प्रोड्यूस करने पड़ेगा। इसके अलावा ऑफकोर्स अगर आप ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर यूज़ करते हो, फर्टिलाइजर्स का यूज़ कम करते हो, तो ऑफकोर्स इससे क्या होएगा, जो एमिशन होते हैं जो ड्यू टू एग्रीकल्चर वो रिड्यूस होंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमारे जो टेंथ मतलब कि APRIL के जो डेली CURRENT AFFAIRS थे वो हमने कंप्लीट कर लिए। तो एक मिनट हम करते हैं ट्वेल्थ के। ये है ट्वेल्थ APRIL के डेली CURRENT AFFAIRS के क्विज यानी कि आज की। तो चलिए इसका फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जो ब्रह्मपुत्र रिवर है वो ऑफन आपको देखा है कि वो इंडिया में हमेशा ब्रह्मपुत्र रिवर क्या करते हैं, उसकी वजह से आप फ्लड्स आती हैं, लेकिन तिब्बत में नहीं आता। इसका मेजर कॉज क्या हो सकता है कि इंडिया में ये जो ब्रह्मपुत्र जो रिवर पास होती है वो हाई रेनफॉल रीजन से पास होती है, जबकि जो तिब्बत में पास होती है वो ड्राई कोल्ड एरिया से पास होकर जाती है। इसके अलावा जो सेकंड पूछी जो ब्रह्मपुत्र है is marked by the huge deposits of silt on its beds, की जिसकी वजह से क्या जो रिवर बेड है वो राइज हो जाता है। तो बताओ क्या दोनों रीजन बिल्कुल करेक्ट है? तो कहते दोनों के दोनों रीजन क्या हैं बिल्कुल करेक्ट है। तो दोनों स्टेटमेंट क्या है बिल्कुल करेक्ट है। बाकी आप देखो डिटेल पढ़ सकते हो। देखो तिब्बत में जो रिवर क्या करते हैं, बहुत जो वॉल्यूम ऑफ वाटर है बहुत ज़्यादा स्मॉल होता है और लेस सिल्ट होती है, जिसकी वजह से तिब्बत में कभी भी बाढ़ नहीं आती ब्रह्मपुत्र रिवर की वजह से, ठीक है। जबकि इंडिया में जो ब्रह्मपुत्र रिवर जो पास होती है वो हाई रेनफॉल रीजन से क्या होती है पास होती है, जिसकी वजह से हमेशा आप देखते हो कि असम और क्या है बांग्लादेश के कुछ एरियाज में क्या आती हैं फ्लड्स आती हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है, एक सेकेंड गाइज, ठीक है, हाँ इसके अलावा क्या है इस और जो नॉर्थ इंडियन इवेंट्स है वो भी क्या है, मतलब कि इसके अलावा इसमें क्या है हाई ह्यूज डिपॉजिट्स होते हैं किसके, सिल्ट ऑन इट्स बेड, जिसकी वजह से जो रिवर बेड है वो राइज हो जाता है और अल्टीमेटली फ्लड आ जाती है। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन है ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम जो आपने न्यूज़ में देखा है वो किसका इनिशिएटिव है? गाइस हम काफ़ी बार डेली CURRENT AFFAIRS में पढ़ते हैं, China, Japan, Russia, South Korea. तो ये जो उसका करेक्ट आंसर है वो है रशिया। कैसे? देखो ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम एक इंटरनेशनल फोरम है जिसको हर साल हेल्ड किया जाता है किसके द्वारा, रशिया के द्वारा, सो दैट वो क्या कर सके, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को एनकरेज कर सके किसमें, रशियन फार ईस्ट के डेवलपमेंट में। फाइन, थर्ड क्वेश्चन है फेथ फॉर राइट मूवमेंट ये किस से एसोसिएटेड है? Association for democratic reforms, United Nations, World Economic Forum या ऑक्सफाम इंटरनेशनल। तो गाइज ये जो राइट इसका जो करेक्ट है वो यूनाइटेड नेशन। अब आप देखो पढ़ सकते हो जो फेथ फॉर राइट है ये यूएन के द्वारा चलाया गया मूवमेंट है, जिसका एम यही है कि जो रिलीजियस हेटर्ड फैलाया जाता है या फिर जो कैंपेन्स ऐसे लगाए जाते हैं जिसकी वजह से रेशियल हेटर्ड फैलाया जाता है, नेशनलिस्ट हेटर्ड फैलाया जाता है, उसको हम क्या करें मतलब कि एड्रेस करें और हम कुछ ऐसी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ या लेजिस्लेटिव और जुडिशियल प्रैक्टिसेस हैं उनको एनकरेज करें कि सो दैट हम क्या कर सकें पीसफुल सभी जो डिफरेंट डिफरेंट धर्म के लोग हैं या डिफरेंट डिफरेंट रेस के लोग हैं वो इकट्ठे रह सकें। Fine, they will be coexist. Next question है internationalisation of rupee would mean, मतलब अगर हम रुपी को इंटरनेशनलाइज कर सकते हैं, लाइक मतलब कि जो रुपी है जैसे अभी डॉलर है, डॉलर इंटरनेशनलाइज है मतलब कि हर एक कंट्री में डॉलर को एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है। अगर उसी तरह अगर रुपी को इंटरनेशनलाइज कर दे, हर एक कंट्री में उसको एक्सेप्ट किया जाएगा, तो उससे क्या इफेक्ट पड़ेगा? इट मीन्स Paying in rupee both for import and export, ये बात बिल्कुल सही है। इसका मतलब आप रुपी को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों के लिए एज अ करेंसी यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल बात सही है। Repaying in rupee for the bonds issued globally, जो भी बॉन्ड आपने ग्लोबली इशू करी है, ग्लोबल मार्केट में इशू करे तो आप उसको रुपी में पे कर सकते हो, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। Accumulating Indian rupee as a reserve currency all over the world by the central bank. अब देखो, आप देखो जैसे हमारा आरबीआई है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज का जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो हमेशा डॉलर को क्या करते हैं, एज अ रिजर्व रखते हैं। क्यों? बिकॉज वो इंटरनेशनलाइजेशन है। इसी तरह अगर रूपी इंटरनेशनलाइजेशन हो जाएगा तो ऑफकोर्स रूपी को भी सब लोग क्या करेंगे, एज अ रिजर्व करेंसी रखेंगे, ठीक है। तो ये तीनों की तीनों स्टेटमेंट क्या बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी फाइव। आगे मैंने आपको सब बता ही दिया, तो ये बात बिल्कुल सही है। अगर हम इंटरनेशनलाइजेशन करेंगे तो इंडिया का जब इंपोर्ट करेगा तो वो रुपीस में पे कर सकता है, अगर एक्सपोर्ट करेगा तब भी वो रुपीस से कर सकता है, अगर वो ग्लोबली बॉन्ड इशू करता है तब भी वो क्या कर सकता है, रुपी में रीपे कर सकता है, इवन कि फॉरेन मतलब कि रिगार्डलेस ऑफ, मतलब कि अगर चाहे उसने फॉरेन करेंसी में क्यों ना इशू किया हो, ठीक है। और इसके अलावा जो ऑल ओवर जो वर्ल्ड है वहाँ पे इंडियन रूपी को as a reserve currency use किया जाएगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है, consider the following statement regarding the Namdapha national park. आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश में। जो नामदफा नेशनल पार्क है वो international border between India and Bhutan के बीच में लाई करता है। No, India and Myanmar, not India and Bhutan, fine. Neo Dihang river एक ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र रिवर की, वो यहाँ से पास होते हैं, ये करेक्ट है। ये इंडिया का ओनली रिजर्व है, देखो guys, it is the India only reserve जहाँ पे कैट की चारों स्पीसीज हैं, tiger, leopard, clouded leopard and snow leopard. देखो गाइस ये करेक्ट स्टेटमेंट है और ये आप आपको पता होना चाहिए because it is India only reserve, fine. तो जो सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट है वो क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। बाकी आप एक बार देख सकते हो, वैसे मैंने आपको बता दिया। जो नामदफा है वो जो नेशनल पार्क भी टाइगर रिजर्व है वो कहाँ लाई करता है, in the international border between India and Myanmar, ठीक है। कहाँ पे, विद इन छलांग डिस्ट्रिक्ट, किसके, अरुणाचल प्रदेश में, फाइन। कहाँ पे लोकेटेड है, म्यू अमिंग मतलब कि blue hills among the Noa Dihing river, ठीक है। इसके अलावा ये ओनली पार्क है हमारे वर्ल्ड में जहाँ पे बिग कैट की चारों स्पीसीज आपको मिलेंगी, fine, tiger, leopard, snow leopard and clouded leopard, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमारे डेली करंट अफेयर जो क्विज है टेंथ अप्रैल और ट्वेल्थ अप्रैल की वो कंप्लीट हो गई। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, कोई डाउट हो कमेंट करना। तब तक बाय बाय, टाटा।